Hello friends, welcome to our YouTube channel GK study point with clear concept. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भूगोल के महत्वपूर्ण तथ्यों के बारे में, जिसमें हम भूगोल की परिभाषा, भूगोल का अर्थ, सिद्धांत, रचनाएं एवं उसकी जो भौगोलिक रचनाएं के साथ साथ भौगोलिक तथ्यों के बारे में भी चर्चा करेंगे, जो प्रतियोगी परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं और आगामी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण भी हैं। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें तथा साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारी आने वाली किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो सके। तो फ्रेंड्स, चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो फ्रेंड्स, जो आज का हमारा टॉपिक है वो आज का हमारा जो मुख्य टॉपिक है वो है भूगोल के महत्वपूर्ण तथ्य। तो फ्रेंड्स, इस जो तथ्य हैं, इन तथ्यों में हम भूगोल की परिभाषा, भूगोल के अर्थ, भूगोल की उत्पत्ति कैसे हुई, भूगोल की रचनाएँ क्या क्या हैं और भूगोल के संबंध में विभिन्न भूगोलवेताओं ने अपने अपने क्या क्या मत दिए, क्या क्या सिद्धांत दिए, उन सभी के बारे में अपने इस टॉपिक में आज हम चर्चा करेंगे, जो प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। ठीक है, और फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करना अगर नहीं किया हो तो, और बेल आइकन को भी प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स, चलते हैं आगे अपने टॉपिक की ओर। तो देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा जो टॉपिक है वो है आज का कि भूगोल का भूगोल के महत्वपूर्ण तथ्य। तो भूगोल के महत्वपूर्ण तथ्यों में सबसे पहले हमने लिए फ्रेंड्स कि भूगोल का अर्थ व परिभाषा, कि भूगोल का अर्थ क्या होता है, भूगोल की परिभाषा क्या होती है, इस बार इस टॉपिक के बारे में सबसे पहले हम चर्चा करेंगे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो हमारा पॉइंट है वो पॉइंट्स है फ्रेंड्स कि भूगोल का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। तो भूगोल का जो शाब्दिक अर्थ होता है फ्रेंड्स वो होता है भू प्लस गोल, अर्थात पृथ्वी गोल है। क्या है फ्रेंड्स? पृथ्वी गोल है, यानी भू प्लस गोल। तो ये दो दोनों शब्द हैं भू प्लस गोल। तो फ्रेंड्स, ये जो भू प्लस गोल है ये दोनों शब्द संस्कृत भाषा से लिए गए हैं। कहाँ से लिए गए हैं फ्रेंड्स? संस्कृत भाषा से लिए गए हैं। और ये संस्कृत भाषा के शब्द हैं दोनों, भू प्लस गोल, जिसका अर्थ क्या होता है? पृथ्वी गोल है। ठीक है फ्रेंड्स, यानी ऐसा भी कह सकते हैं कि गोलाकार पृथ्वी भी कह सकते हैं इसको। ठीक है फ्रेंड्स, जो नेक्स्ट अगला पॉइंट है फ्रेंड्स, नेक्स्ट हमारा जो अगला पॉइंट है वो कह रहा है कि भूगोल के लिए अंग्रेजी शब्द Geography है। क्या है? Geography है। यानी कुल मिला के हम कह सकते हैं कि हिंदी में या संस्कृत भाषा में जो शब्द है वो क्या है? भूगोल है। लेकिन इसको हम अंग्रेजी में किस नाम से जानते हैं? Geography के नाम से जानते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और ये Geography शब्द है, ये वैसे अगर संपूर्ण पूछे आपसे कि Geography किस भाषा का शब्द है फ्रेंड्स, तो आपको याद रखना है कि Geography अंग्रेजी भाषा का शब्द है। लेकिन यह किस भाषा से मिलकर बना है तो वो भी बात याद रखनी है कि यह है शब्द Geography शब्द है, ये दो यूनानी शब्दों से मिलकर बना है। वो दो यूनानी शब्द कौन कौन से, एक है जियो और दूसरा है फ्रेंड्स ग्राफी। यानी हम कुल मिला के कह सकते हैं कि अंग्रेजी भाषा का जो Geography शब्द है वो दो यूनानी शब्द जियो धन ग्राफी से मिलकर बना है। वो आगे देखते हैं कि जिसमें जियो का अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स, पृथ्वी होता है, और ग्राफी का अर्थ क्या होता है, लिखना या वर्णन करना होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो बात समझ गए होंगे आपको कि दो यूनानी शब्द हैं जियो धन ग्राफी, जिसमें जियो का अर्थ क्या है पृथ्वी, और ग्राफी का अर्थ क्या है लिखना या वर्णन करना। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगला पॉइंट है हमारा नेक्स्ट, अतः Geography की शाब्दिक परिभाषा यह भी हो सकती है कि पृथ्वी तथा उसके ऊपर जो कुछ भी है उसके बारे में लिखना या वर्णन करना ही क्या कहलाता है, Geography यानी भूगोल कहलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ तक सारे पॉइंट्स क्लियर हुए। तो इसमें देखो समझने वाली बात यह है फ्रेंड्स, अगर आपसे पूछे कि भूगोल क्या है तो नॉर्मली रूप में आप बता सकते हैं कि भूधन गोल यानी अर्थात पृथ्वी गोल है और वही भूगोल है। ठीक है फ्रेंड्स, यही भी कह सकते हैं। लेकिन अगर इसकी सार्थक रूप में जो परिभाषा दें वो ये है कि पृथ्वी के ऊपर जो कुछ भी है उसके बारे में लिखना या वर्णन करना ही क्या कहलाता है फ्रेंड्स, भूगोल कहलाता है। और फिर उसके बाद में अगर आपसे पूछे कि जो भूगोल है वो अंग्रेजी भाषा के शब्द Geography से बना है और ये Geography किस भाषा का शब्द है तो अंग्रेजी भाषा का बना बताना है। अगर आपसे ये पूछे कि जो भूगोल शब्द है, Geography शब्द है, जियोधन ग्राफी से मिलकर बना है, ये दोनों शब्द किस भाषा के हैं तो आपको बताना है फ्रेंड्स ये दोनों शब्द किस भाषा के हैं, यूनानी भाषा के हैं। किसके हैं फ्रेंड्स, यूनानी भाषा के हैं। और इसके बारे में अगर एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करें फ्रेंड्स तो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये है कि एक इसकी प्रसिद्ध परिभाषा है जो फ्रीमैन व रॉप ने दी थी। किसने दी थी फ्रेंड्स, फ्रीमैन, फ्रीमैन व रॉप, फ्रीमैन व रॉप, ये दो भूगोलवेत्ता हैं फ्रेंड्स, फ्रीमैन व रॉप। इन्होंने भूगोल की परिभाषा दी थी, बहुत ही अच्छी परिभाषा, कई बार पेपरों में पूछी भी गई है और इंपॉर्टेंट है और इसको सबसे सार्थक परिभाषा भी माना जाता है भूगोल की। इन्होंने परिभाषा दी थी कि पृथ्वी और उस पर दृष्टिगोचर होने वाले सभी बातों का या तथ्यों का अध्ययन करना या वर्णन करना ही क्या कहलाता है, भूगोल कहलाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उन्होंने कहा था कि पृथ्वी पर हमें जो कुछ भी बातें दिखाई दे रही हैं, यानी जो कुछ भी तथ्य हमें दिखाई दे रहे हैं, उन सभी तथ्यों के बारे में लिखना या वर्णन करना ही क्या है फ्रेंड्स, भूगोल है। ऐसी परिभाषा किसने दी थी, फ्रीमैन व रॉप ने दी थी फ्रेंड्स। तो भूगोल के अर्थ परिभाषा से संबंधित जितने भी तथ्य थे फ्रेंड्स वो हमने सारे आपको यहाँ पे बता दिए और सभी इंपॉर्टेंट हैं, इनको अच्छे से आप एक बार रिवीजन कर लेना वीडियो को दोबारा से देखकर फ्रेंड्स, तो सारे पॉइंट्स क्लियर हुए। उसके बाद में फ्रेंड्स जो नेक्स्ट अगला टॉपिक्स है वो हमारा ये है कि भूगोल की शाखाएं कितनी है फ्रेंड्स। तो भूगोल की जो शाखाएं हैं फ्रेंड्स, भूगोल की दो प्रमुख शाखाएं हैं, जिनमें पहली शाखा को क्या कहते हैं फ्रेंड्स, हम भौतिक भूगोल कहते हैं और दूसरी शाखा को क्या बोलते हैं, मानव भूगोल बोलते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट अगला पॉइंट है भूगोल के जनक या पिता, यानी जनक किसका पर्यायवाची है फ्रेंड्स, पिता का पर्यायवाची है। तो एग्जामिनर आपसे अगर ये पूछे कि भूगोल के पिता कौन है या भूगोल के जनक कौन है, तो आपको बताना है भूगोल के जनक या पिता कौन है फ्रेंड्स, हिकेटियस है। कौन है, हिकेटियस है। और हिकेटियस की जो इंपॉर्टेंट पुस्तक है वो कौन सी है फ्रेंड्स, जस पीरियोडस है। ठीक है, तो इसके बारे में एक और पॉइंट समझ लें कि जस पीरियोडस पुस्तक में इन्होंने सबसे पहले स्थल भाग को तो सागरों से घिरा हुआ माना बताया था और इस पुस्तक में इन्होंने दो महादेशों का ज्ञान दिया था। यानी इन्होंने कहा था कि जो स्थल भाग है पृथ्वी वो सभी सागरों से घिरे हुए हैं और इसके अलावा इस पुस्तक में इन्होंने दो महादेशों का क्या किया, विशद वर्णन किया था। ठीक है फ्रेंड्स, और इनको जो भूगोल के जनक और भूगोल के पिता हैं हिकेटियस, इनको भूगोल का जनक और भूगोल का पिता जो कहा था वो कहा था फ्रेंड्स एच एफ टॉजर।
एफ एफ टॉजर, यानी एच एफ टॉजर नाम के एक भूगोल वैज्ञानिक एक लेखक हैं। इन्होंने क्या कहा था? हिकेटियस को भूगोल का जनक कहा था। किसने? एफ एफ एच एफ टॉजर ने। और यहाँ से तीन बात याद रखनी है कि भूगोल के जनक या पिता कौन से? हिकेटियस। हिकेटियस की प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? जस पीरियोडस। और हिकेटियस को भूगोल का जनक या पिता किसने कहा था? एच एफ टॉजर ने कहा था। फिर ठीक है फ्रेंड्स, तो बात यहाँ तक क्लियर हुई कंप्लीटली यहाँ तक। उसके बाद जो नेक्स्ट अगला पॉइंट है कि जो भूगोल की दो शाखाएं हैं, भौतिक भूगोल, तो उस भौतिक भूगोल के जनक या पिता कौन है? पोलिडोनियस है फ्रेंड्स। और जो दूसरी शाखा है भौतिक भूगोल की वो है मानव भूगोल, और उस मानव भूगोल के जनक या पिता कौन है फ्रेंड्स? ब्लाडी ब्लॉस हैं। ठीक है फ्रेंड्स, कौन है? ब्लाडी ब्लॉस, यानी शॉर्ट में ही नाम लिख दिया हमने यहाँ पे, वैसे इसका पूरा नाम ब्लाडी ब्लॉस है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट उसके बाद में अगला पॉइंट है हमारा ऐतिहासिक भूगोल के जनक, यानी इतिहास के जनक भी कह सकते हैं हम इनको, या ऐतिहासिक भूगोल के जनक भी कह सकते हैं। ठीक है, अगर आपसे क्वेश्चन पूछे इतिहास के जनक कौन है, तो इतिहास के जनक भी हेरोडोटस हैं, और ऐतिहासिक भूगोल के जनक भी कौन है? हेरोडोटस हैं। और इनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है वो कौन सी है? हिस्टोरिका है। कौन सी फ्रेंड्स? हिस्टोरिका है। हिस्टोरिका पुस्तक में इन्होंने इतिहास संबंधित यानी पृथ्वी के ऐतिहासिक तथ्यों से संबंधित, मानव के ऐतिहासिक तथ्यों से संबंधित बातों को इसमें इसने लिखा था। ठीक है फ्रेंड्स, दूसरी बात यह है कि हेरोडोटस को वातावरण का प्रणेता भी कहा जाता है। कि वातावरण का प्रणेता इसलिए कहा जाता है कि इन्होंने अपने इस वातावरण के प्रणेता के इस वातावरणवाद सिद्धांत में इन्होंने वातावरण को ही महत्वपूर्ण माना था। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस वजह से इनको क्या कहा जाता है? वातावरणवाद का प्रणेता भी कहा जाता है। तो इस यहाँ से हमारे कितने पॉइंट्स क्लियर हुए फ्रेंड्स? पहला पॉइंट यही क्लियर हुआ भूगोल की दो शाखाएं कौन कौन सी? भौतिक भूगोल और मानव भूगोल। दूसरे भूगोल के जनक के पिता कौन है? हिकेटियस हैं। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? जस पीरियोडस। और हिकेटियस को भूगोल का जनक पिता किसने कहा था? एच एफ टॉजर ने कहा था। भौतिक भूगोल के जनक कौन है? पोलोडोनियस। और मानव भूगोल के जनक कौन है? ब्लास। और ऐतिहासिक भूगोल के जनक कौन है? हेरोडोटस। और हेरोडोटस की प्रसिद्ध पुस्तक कौन सी है? हिस्टोरिका। और इन्हें क्या कहा जाता है? वातावरण का प्रणेता। यानी ये सभी पॉइंट मैंने आपको अच्छे से समझा दिए हैं और आपको अच्छे से समझ में भी आ गए होंगे फ्रेंड्स। उसके बाद जो नेक्स्ट अगला पॉइंट है, नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद में आधुनिक भूगोल के जनक पे बात करते हैं। किसके बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स? आधुनिक भूगोल के जनक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स। देखो समझना फ्रेंड्स, यहाँ से आधुनिक भूगोल के जनक यानी जब भूगोल के जनक हैं उनके भूगोल के जनक या पिता किसको कहा जाता है? हेकेटियस को। लेकिन हम आधुनिक भूगोल की बात करें, वर्तमानिक भूगोल की बात करें, मॉडर्न भूगोल की, मॉडर्न Geography की बात करें हम, तो मॉडर्न Geography या आधुनिक भूगोल के जो जनक है वो कौन है? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट है फ्रेंड्स। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट है, आप इस पर स्टार जो भी कुछ लगाना चाहें वो लगा सकते हैं कि आधुनिक भूगोल के पिता कौन है? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट है फ्रेंड्स। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट्स के बारे में फ्रेंड्स मैं कुछ तथ्य और बताता हूँ आपको कि जो हम्बोल्ट थे इन्होंने ही सर्वप्रथम जो पनामा जल संधि थी, जो पनामा जल संधि पनामा जल संधि, जो पनामा जल संधि थी फ्रेंड्स, इसके आर पार यानी इस पनामा जल संधि के क्या है आर पार पनामा नहर, पनामा नहर स्थापित करने का या पनामा नहर बनाने का विचार दिया था। अगर आपसे एग्जामिनर में क्वेश्चन, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि किसने सर्वप्रथम पनामा जल संधि के आर पार पनामा नहर बनाने का विचार दिया था, तो पनामा जल संधि के आर पार पनामा नहर बनाने का विचार सर्वप्रथम हम्बोल्ट ने दिया था। किसने दिया था फ्रेंड्स? हम्बोल्ट ने दिया था, यानी अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने ही दिया था। अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट की दूसरी बात बात क्या है फ्रेंड्स? दूसरी बात यह है कि इन्होंने सर्वप्रथम भूगोल में क्लाई क्लाइमेटोलॉजी यानी जलवायु विज्ञान शब्द का प्रतिपादन किया। यानी इन्होंने सबसे पहले भूगोल में क्लाइमेटोलॉजी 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 यानी जलवायु विज्ञान, जलवायु विज्ञान, तो इन्होंने सर्वप्रथम भूगोल में जलवायु विज्ञान या क्लाइमेटोलॉजी शब्द का प्रतिपादन भी किया। किसने? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने। ठीक है फ्रेंड्स, दो बात क्लियर हो गई। तीसरी बात इनकी यह है कि फ्रेंड्स हम्बोल्ट की, कि तीसरी बात इन्होंने क्या किया कि सर्वप्रथम इन्होंने क्या किया था कि मानचित्र पर समताप रेखा को दर्शाया था। जो समान तापों को दर्शाने वाली रेखा होती है उसको क्या बोलते हैं हम? समताप रेखा बोलते हैं। और मानचित्र पर सबसे पहले जो समताप रेखा को जिसने दर्शाया था वो कौन थे? अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट थे। यानी कुल मिला के बात कह सकते हैं हमने अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट के बारे में तीन मुख्य बातें बताई फ्रेंड्स आपको। पहली बात क्या बताई कि अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने, यानी सबसे जो पहली बात है कि सबसे फर्स्ट बात क्या बताई, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने पनामा जल संधि के आर पार पनामा नहर खोदने बनाने का विचार दिया था सबसे पहले। दूसरा पॉइंट क्या है फ्रेंड्स? दूसरा पॉइंट ये कि इन्होंने भूगोल में सर्वप्रथम क्लाइमेटोलॉजी यानी जलवायु विज्ञान शब्द का प्रतिपादन किया था हम्बोल्ट ने सबसे पहले। और हम्बोल्ट ही सर्वप्रथम व्यक्ति थे, यानी पहले व्यक्ति थे जिन्होंने मानचित्र पर समताप रेखा का क्या किया था, मानचित्र पर प्रदर्शित किया था या समताप रेखा को मानचित्र पर दिखाया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट की तीन बातें ये, और चौथी बात ये कि आधुनिक भूगोल के जनक कहलाते हैं। ये चारों पॉइंट्स एग्जाम में बार बार रिपीट होकर पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है फोन फ्रेंड्स चारों पॉइंट्स। उसके बाद जो नेक्स्ट अगला पॉइंट है फ्रेंड्स वो है भूभौतिकी के पिता किन्हें कहा जाता है? एरेटोस्थनीज को कहा जाता है। किसको कहा जाता है फ्रेंड्स? एरेटोस्थनीज को कहा जाता है। और दूसरी बात है व्यवस्थित भूगोल के जनक भी किसको कहा जाता है? एरेटोस्थनीज को कहा जाता है। अब इसके बारे में भी समझ लीजिए फ्रेंड्स कि ज़्यादातर पुस्तकें यानी ज़्यादातर लोग इस चीज़ में कंफ्यूज रहते हैं कि भूगोल के जनक एरेटोस्थनीज को कहा जाता है या फिर हेकेटियस को कहा जाता है। तो अगर फ्रेंड्स आपसे भूगोल के जनक या पिता के बारे में बात की जाए तो भूगोल के जनक के पिता हेकेटियस ही है, एरेटोस्थनीज भूगोल के जनक नहीं है। इनको फिर कैसे जानते हैं, फिर ये क्यों इसमें मतलब कंफ्यूज ऐसा क्यों पैदा होता है लोगों के मन में कि एरेटोस्थनीज भी यानी भूगोल के पिता हो सकते हैं। देखो फ्रेंड्स इसके बारे में बता देते हैं कि जो एरेटोस्थनीज थे, एरेटोस्थनीज ने सबसे पहले भूगोल को अध्ययन शास्त्र के रूप में, किसके रूप में? अध्ययन शास्त्र के रूप में स्थापित किया था इन्होंने, यानी भूभौतिकी के पिता इसलिए इनको कहा जाता है कि इन्होंने भूगोल को सर्वप्रथम अध्ययन शास्त्र के रूप में क्या किया था फ्रेंड्स? अध्ययन शास्त्र के रूप में, सॉरी, यानी अध्ययन शास्त्र, इन्होंने इरेटोस्थनीज ने भूगोल को सबसे पहले अध्ययन शास्त्र के रूप में क्या किया था? प्रतिपादित किया था, यानी स्थापित किया था। इन्होंने भूगोल को एक सब्जेक्ट बनाया फ्रेंड्स, और सब्जेक्ट बनाने के बनाने के बाद में एक बुक के माध्यम से सभी लोगों में, लोगों के लिए उसको अध्ययन शास्त्र के रूप में क्या किया था? प्रतिपादित किया था, स्थापित किया था। इस वजह से इनको भूभौतिकी के पिता कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये भूभौतिकी के पिता है, ना कि भूगोल के पिता। भूगोल के पिता एकेटियस ही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन्होंने क्या किया कि भूगोल को एक अर्थ अध्ययन शास्त्र के रूप में सभी लोगों के पढ़ने के लिए स्थापित करवाया। दूसरी बात इनकी क्या है कि इन्होंने उन्होंने 19वीं शताब्दी में, यानी इनके इन्हीं प्रयासों से 19वीं शताब्दी में जो भूगोल था एक स्वतंत्र विषय के रूप में क्या हुआ, स्थापित हुआ, यानी स्वतंत्र विषय के रूप में भूगोल को मान्यता दी गई थी। ठीक है, तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि भूगोल को अध्ययन शास्त्र के रूप में सबसे पहले किसने स्थापित किया था, तो अध्ययन शास्त्र के रूप में सबसे पहले भूगोल को एराटोस्थनीज ने स्थापित किया था। फिर उसके बाद में एक स्वतंत्र विषय के रूप में भूगोल को मान्यता कब मिली थी, तो स्वतंत्र विषय के रूप में 19वीं सदी में भूगोल को क्या मिली थी, मान्यता मिली थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना यहाँ से। तो तीन पॉइंट्स याद रखने कि भूभौतिकी के पिता किसे कहा जाता है, एराटोस्थनीज को, और व्यवस्थित भूगोल के जनक किसे कहा जाता है, एराटोस्थनीज को। क्यों कहा जाता है? क्योंकि इन्होंने ही अध्ययन शास्त्र के रूप में क्या किया था, भूगोल को स्थापित किया था। इन व्यवस्थित रूप से, व्यवस्थित रूप से स्थापित करके एक अध्ययन के शास्त्र के रूप में सभी को इन्होंने उपलब्ध करवाया था। इस वजह से उनको व्यवस्थित भूगोल के जनक भी कहा जाता है। दूसरी बात है कि भूगोल को जो स्वतंत्र विषय के रूप में मान्यता मिली थी वो 19वीं सदी में मिली। ठीक है फ्रेंड्स, अब उसके बाद जो नेक्स्ट अगला पॉइंट है वो है लेवेनस्ट्रोम विचारधारा के जनक कौन है। तो लेवेनस्ट्रोम विचारधारा के जो जनक है फ्रेंड्स वो कौन है, फ्रेडरिक रेटजेल है, इंपॉर्टेंट है। तो ये विचारधारा क्या है, लेवेनस्ट्रोम विचारधारा क्या है, तो इस विचारधारा में क्या होता है फ्रेंड्स कि इसके अनुसार भौगोलिक क्षेत्रों में जीवों का निवास होता है। यानी ये विचारधारा क्या बताती है कि जो भौगोलिक क्षेत्र है, हमारे भूगोल के क्षेत्र हैं यानी भू क्षेत्र हैं, उन क्षेत्रों में क्या करते हैं, जीवों का निवास होता है, ऐसी इस विचारधारा का मानना है। तथा इनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है फ्रेडरिक रेटजेल की जो सबसे फेमस पुस्तक है वो कौन सी है, एंथ्रोपोजियोग्राफी। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पेपरों में पूछी भी गई है कि एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक के लेखक कौन है। तो एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक के जो लेखक है वो कौन है फ्रेंड्स, फ्रेडरिक रेटजेल है। नेक्स्ट अगला पॉइंट है हमारा कि क्षेत्रीय भूगोल के पिता किन्हें कहा जाता है। क्षेत्रीय भूगोल के पिता कहा जाता है फ्रेंड्स कार्ल रिटर को। किसको कहा जाता है, कार्ल रिटर को कहा जाता है। क्षेत्रीय भूगोल के पिता कार्ल रिटर को कहा जाता है। तो कार्ल रिटर के बारे में अगर बात करें कि इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक थी जिसका नाम था अंडर कुंडे। क्या था, अर्ड कुंडे, अर्ड कुंडे, अरड कुंडे, ठीक है फ्रेंड्स, यानी अरड कुंडे इनकी एक प्रसिद्ध पुस्तक है। इस पुस्तक में इन्होंने अफ्रीका तथा एशिया महाद्वीप का क्या किया, विशेष वर्णन किया है, ठीक है। और उन्होंने इन्हीं क्षेत्रों पर, यानी इन्होंने केवल क्षेत्रीय भूगोल पर, यानी विशेष जो क्षेत्र थे उन क्षेत्रीय बाद यानी क्षेत्र क्षेत्र पर क्या किया था, अध्ययन किया था। इस वजह से इनको क्या कहा जाता है, क्षेत्रीय भूगोल के पिता कहा जाता है। और उनकी जो प्रसिद्ध पुस्तक है वो कौन सी है, अरड कुंडे है, ठीक है फ्रेंड्स। और सबसे इंपॉर्टेंट बात इनकी ये ये है कि इनका एक उपनाम है फ्रेंड्स, इनको क्या कहा जाता है, आराम कुर्सी वाला, आराम कुर्सी, आराम कुर्सी वाला भूगोलवेत्ता, आराम कुर्सी वाला भूगोल वेता। तो इनको आराम कुर्सी वाला भूगोल वेता कहा जाता है, किसको, कार्ल रिटर को, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट अगला जो पॉइंट्स है हमारा, वो अगला पॉइंट्स है कि मॉडल संकल्पना के पिता कौन है। तो मॉडल संकल्पना के जो पिता हैं वो हैं पीटर पीटर हैगेट। कौन है फ्रेंड्स, पीटर हैगेट से। उसके बाद में नेक्स्ट अगला जो हमारा पॉइंट्स है, उसके बाद में जो हम अब पढ़ाएंगे फ्रेंड्स वो है अपना इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में, यानी Geography से संबंधित जो हमारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको देख लेते हैं फ्रेंड्स, यानी विशेष तथ्यों में। तो सबसे जो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो ये है कि सर्वप्रथम मापक के आधार पर अनेक्जीमेंडर ने 600 ईसा पूर्व विश्व का मानचित्र बनाया था। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे पहले विश्व का मानचित्र किसने बनाया था, वो भी किसके आधार पर, मापक के आधार पर। ये मापक क्या चीज़ होती है, मापक के, के जो इस, जैसे मान चलो जिस चीज़ से हम किसी चीज़ का माप करते हैं उसको मापक बोलते हैं। जैसे मान चलो स्केल ले लेते हैं, फीता ले लेते हैं, इंच टेप ले लेते हैं, वो क्या होता है किसी चीज़ के मापक होते हैं। जैसे दूध को नापने के लिए क्या होता है, लीटर होता है, तो ये उस क्या होता है, दूध को मापने के लिए एक लीटर क्या है उसका मापक है, ठीक है फ्रेंड्स। तो उन्होंने मापक के आधार पर उस समय जो मापक यंत्र चल रहे थे उन यंत्रों के आधार पर माप कर इन्होंने क्या किया था, विश्व का मानचित्र बनाया था। किसने, अनेक्जीमेंडर ने। इन्होंने दर्शाया था कि इतनी दूरी पर ये क्षेत्र है, इतनी दूरी पर ये क्षेत्र, और ये सब इन्होंने कब किया था, 600 ईसा पूर्व में किया था फ्रेंड्स, ठीक है। तो आपको याद रखना कि विश्व का सर्वप्रथम जो मानचित्र बनाया था मापक के आधार पर वो किसने बनाया था, अनेक्जीमेंडर ने बनाया था। उसके बाद में अगर विश्व का मानचित्र हो गया, अगर विश्व के ग्लोब की बात करें फ्रेंड्स, तो विश्व का ग्लोब सर्वप्रथम बनाया था मार्टिन बेहम ने बनाया था विश्व का ग्लोब सबसे पहले। और कब बनाया था फ्रेंड्स, चौदह सौ सत्तावन ईस्वी में बनाया था। और उसके बाद में अगर बात करें हम फिर भारत के मानचित्र की, तो भारत का जो मानचित्र सबसे पहले जिसने बनाया था वो बनाया था एन विले महोदय ने बनाया था, सत्रह सौ बावन ईस्वी में भारत का प्रथम मानचित्र बनाया था, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट उसके बाद में जो क्लोडियस टॉलेमी, यानी क्लोडियस टॉलेमी एक व्यक्ति भूगोलवेत्ता है, तो टॉलेमी ने क्या किया था कि विश्व के मानचित्र पर भारत को दर्शाया था। यानी एनविले महोदय ने तो केवल सिंगल सिंगल भारत का ही नक्शा बनाया, लेकिन टॉलेमी ने क्या किया, विश्व का जो मानचित्र था उस मानचित्र में ये दर्शा दिया कि ये जो स्थान है ये क्या है, भारत है। ऐसा किसने किया था, टॉलेमी ने किया था। उसके बाद में नेक्स्ट जो अगला पॉइंट है वो है पेंटोग्राफ। पेंटोग्राफ क्या होता है फ्रेंड्स, ये मानचित्र को छोटा या बड़ा करने वाला क्या होता है, यंत्र होता है, ठीक है, जिसके माध्यम से मानचित्र को क्या कर सकते हैं, छोटा कर सकते हैं, यानी जूम कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं, जूम कर सकते हैं, जो भी कुछ करते हैं छोटा बड़ा, वो इस पेंटोग्राफ ग्रंथ के माध्यम, सॉरी यंत्र के माध्यम से हो जाता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ तक हमारे जो पॉइंट्स हैं वो सभी पॉइंट्स को एक बार फिर रिवीजन करते हैं कि विश्व का जो मानचित्र सबसे पहले किसने बनाया, एनेक्सीमेंडर ने बनाया। विश्व का ग्लोब सबसे पहले किसने बनाया, मार्टिन बेहम ने बनाया। और भारत का मानचित्र सबसे पहले किसने बनाया, एन विले महोदय ने बनाया फ्रेंड्स, ठीक है। और विश्व के मानचित्र पर भारत को सबसे पहले जो जिसने किसने दर्शाया था, टॉलेमी ने दर्शाया था। और पेंटोग्राफ क्या है फ्रेंड्स, पेंटोग्राफ मानचित्र को छोटा बड़ा करने वाला यंत्र है फ्रेंड्स। नेक्स्ट उसके बाद जो अगला पॉइंट है हमारा वो ये है मानचित्र के बारे में कि मानचित्र क्या है फ्रेंड्स। जब इन पॉइंटों में हमने मानचित्र के बारे में पढ़ा तो मानचित्र क्या चीज़ है, तो मानचित्र क्या है फ्रेंड्स, सबसे पहले पॉइंट देखते हैं कि मानचित्र भौगोलिक अध्ययन का एक परंपरागत साधन या माध्यम या महत्वपूर्ण अंग है, ठीक है फ्रेंड्स। ये बात याद रखना कि मानचित्र की क्या है, भौगोलिक अध्ययन का बहुत ही इंपॉर्टेंट साधन है, क्योंकि मानचित्र की सहायता से ही हम भूगोल का अध्ययन करने में हमें क्या मिलती है, सरलता मिलती है सब, और अच्छा महसूस होता है, यानी सरलता मिलती है इससे हर कार्य को करने में, क्योंकि मानचित्र की सहायता से हम ये जान पाते हैं कि कौन सा स्थान कहाँ पर है, कौन सा स्थान कितनी दूरी पर, कितने अक्षांश और देशांतर रेखाओं पर बसा हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। मानचित्र अंग्रेजी भाषा में, मानचित्र को अंग्रेजी भाषा में हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, मैप कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। मैप शब्द की उत्पत्ति किससे हुई थी, मैप शब्द की जो उत्पत्ति हुई थी वो लैटिन भाषा के मैप्पा शब्द से हुई थी। किससे हुई थी फ्रेंड्स, मैपा शब्द से हुई थी। और जिसका मैपा शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, कपड़े का मेजपोश या रूमाल। क्योंकि फ्रेंड्स प्राचीन काल में जब कागज का आविष्कार नहीं हुआ था तो जो मानचित्र थे वो कपड़े पर बनाए जाते थे। कागज का आविष्कार बाद में चीन में हुआ था, उससे पहले कपड़े पर ही क्या बनाए जाते थे, विश्व के मानचित्र बनाए जाते थे। इस वजह से उसको पहले क्या बोलते थे, मैप्पा बोलते थे। और मैप्पा का शाब्दिक जो अर्थ होता है वो कपड़े का मेजपोश या रूमाल ही होता है फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद में मध्यकालीन युगों में कपड़े पर बने संसार के चक्र मानचित्रों को क्या कहा जाता था, मैपा मुंडी कहा जाता था। यानी मानचित्र शब्द तो अब प्रचलन में आया, मैप शब्द है ये अभी प्रचलन में आया, लेकिन प्राचीन काल में यानी मध्यकाल में हम बात करें तो इनको मानचित्र नहीं बोलते थे, मैपा मुंडी बोलते थे। क्या बोलते थे फ्रेंड्स, मैपा मुंडी बोलते थे। और ये मैपा शब्द किस भाषा का शब्द है फ्रेंड्स, लैटिन भाषा का शब्द है। अब उसके बाद में अगर बात करें कि जो मैपा मुंडी शब्द है इसका सबसे पहले प्रयोग हुआ था 840 ईस्वी में, और किसने किया था, सेंट रिक्वेर एक मठ है फ्रेंड्स, सेंट रिक्वेर एक स्थान मठ है एक, और उस मठ का एक मठाधीश है मिकन। कौन है, मिकन। और उस मिकन ने सबसे पहले मैपा मुंडी शब्द का क्या किया था फ्रेंड्स, प्रयोग किया था, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट उसके बाद में जो अगला पॉइंट है हमारा वो है कि इतिहास के जनक कहे जाने वाले हेरोडोटस, यानी मैंने अभी बता दिया था कि इतिहास के जनक किसे कहा जाता है, हेरोडोटस को कहा जाता है। तो हेरोडोटस महोदय ने सर्वप्रथम विश्व के मानचित्र पर देशांतर रेखा खींचने का क्या किया था, प्रयास किया था, ठीक है फ्रेंड्स। तो हमारी रेखाएं होती है अक्षांश और देशांतर रेखाएं। तो विश्व के मानचित्र पर मानचित्र पर सबसे पहले जो देशांतर रेखाएं खींचने का प्रयास किया था सबसे पहले वो किसने किया था, हेरोडोटस ने किया था फ्रेंड्स। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, क्योंकि जब ये ऑप्शन में आता है तो स्टूडेंट के मन में यही यही चीज़ होती है कि हेरोडोटस तो इतिहास के पिता हैं, इतिहास के जनक है, इनको ज्योग्राफी से क्या लेना देना, तो ये क्यों खींचेंगे देशांतर रेखाएं, ठीक है। तो याद रखना फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट इसलिए है ये क्योंकि हेरोडोटस महोदय ही ऐसे थे जिन्होंने विश्व के मानचित्र पर सबसे पहले देशांतर रेखने रेखाएं खींचने का क्या किया था, प्रयास किया था। उसके बाद में हिप्पाकरस एक भूगोलवेत्ता हुए यूनानी, तो उन्होंने क्या किया, सर्वप्रथम अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं के आधार पर विश्व को क्या किया, क्लाइमेटा में विभाजित किया। क्लाइमेटा का अर्थ क्या होता है, अक्षांश पेटियां, ठीक है, जैसे शीत, उष्ण कटिबंध, ग्रीष्म, उष्ण, उपोष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये पेटियां होती हैं, क्या होती हैं, अक्षांश पेटियां होती हैं, देशांतर पेटियां होती हैं। इन इस प्रकार उन्होंने क्या किया था, सर्वप्रथम विभाजित किया था अक्षांश व देशांतर रेखाओं को, किसने, हिप्पाकरस ने। इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। उसके बाद में एरेटोस्थनीज ने सर्वप्रथम विषुवत रेखा की लंबाई जानने का प्रयास किया था, ठीक है फ्रेंड्स। जो हमारा विश्व का मानचित्र होता है, जो जीरो डिग्री अक्षांश रेखा होती है, उस जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को क्या बोलते हैं हम, आ, क्या बोलते हैं, विषुवत रेखा बोलते हैं, भूमध्य रेखा बोलते हैं। और इस जी इसकी जो लंबाई है उसको जानने का प्रयास सबसे पहले किसने किया था, एरेटोस्थनीज ने किया था फ्रेंड्स, ठीक है। दूसरी बात, एरेटोस्थनीज ने सर्वप्रथम भूगोल के लिए क्या किया था, Geography का शब्द का प्रयोग किया था, ठीक है। इन्होंने Geography का जो शब्द है उस Geography का शब्द का प्रयोग सबसे पहले एरेटोस्थनीज ने किया था। एक ये भी कारण भूगोल के पिता मान के रूप, जनक के रूप में इनको स्थापित करने का श्रेय भी देता है, लेकिन ये भूगोल के पिता नहीं है फ्रेंड्स, ठीक है। ये किसके, भूभौतिकी के पिता हैं, मैंने पहले समझा दिया है। एरेटोस्थनीज और हिकेटियस में जो कंफ्यूज है उसके बारे में क्लियर कर दिया है फ्रेंड्स, ठीक है। उसके बाद में ये बहुत मोस्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट है कि सन सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में मेजर जनरल रेनेल के नेतृत्व में भारतीय सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की गई। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पेपरों में पूछा गया है, याद रखना जो भारतीय सर्वेक्षण विभाग है इसकी स्थापना कब हुई थी, सत्रह सौ उनहत्तर में, और किसके नेतृत्व में हुई थी फ्रेंड्स, मेजर जनरल रेनेल के नेतृत्व में हुई थी। नेक्स्ट अगला जो पॉइंट्स है फ्रेंड्स वो है कि भूगोल की प्रसिद्ध रचनाएं व लेखक, यानी भूगोल की जो फेमस रचनाएं हैं, फेमस पुस्तकें हैं, उनके बारे में है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स कौन कौन सी हैं। सबसे पहली जो पुस्तक है वो है द नेचर ऑफ Geography. कौन सी friends, the nature of geography. इसकी जो लेखक है वो है रिचर्ड हार्टसोन। उसके बाद में जो दूसरी पुस्तक है फ्रेंड्स वो है पिकार्डी। कौन सी है, पिकार्डी, और इसकी जो लेखक है वो है अल्बर्ट डिमांजिया। और तीसरी जो फेमस पुस्तक है अभी मैंने बता दिया इसके बारे में, तो एंथ्रोपोजियोग्राफी, ये फ्रेडरिक रेटजेल की पुस्तक है, फेमस पुस्तक है। एडकुंडे के बारे में भी मैंने अभी बता दिया है। एडकुंडे क्या है, कार्ल रिटर की पुस्तक है, और इसमें इस पुस्तक में उन्होंने क्या किया, अफ्रीका और एशिया महाद्वीप का क्या किया, विशद वर्णन किया, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद में कॉस्मोस, यानी ये पांच खंडों में विभक्त पुस्तक है और अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट की है। और अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट को क्या कहते हैं, आधुनिक भूगोल का पिता कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स, ये भी याद रखना। उनके बारे में हमने तीन पॉइंट्स बताए थे, पनामा नहर का विचार दिया था, जलवायु विज्ञान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था, समताप रेखाओं को मानचित्र पर दर्शाया था अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट ने, ठीक है फ्रेंड्स। जस पीरियोडस पुस्तक के बारे में भी हमने पहले चर्चा कर ली है, इस पुस्तक के लेखक कौन है, के टी एस। उसके बाद में नेक्स्ट अगला पॉइंट है किताब उल हिंद, यानी इसका जो ये फारसी भाषा का शब्द है और उसको हिंदी भाषा में कहते हैं भारत का भूगोल। इस पुस्तक के जो लेखक है वो अलबरूनी है और एक हज़ार तीस ईस्वी में इन्होंने पुस्तक लिखी थी। इंपॉर्टेंट पुस्तक है, मोस्ट है, कई बार पेपरों में पूछी गई है। नेक्स्ट उसके बाद में आता है मानव जाति का इतिहास। ये फ्रेडरिक रेडजेल की पुस्तक है फ्रेंड्स। इसका जो अर्थ होता है मानव जाति का इतिहास, इसको इंग्लिश में हम इंग्लिश में फ्रेंड्स हम बोलते हैं इसको वालकर कुंडे बोलते हैं। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? वालकर कुंडे बोलते हैं। क्या बोलते हैं इंग्लिश में? इसका जो नाम है वो क्या है? वालकर कुंडे है। किस पुस्तक का? मानव जाति के इतिहास का इंग्लिश में नाम है वालकर कुंडे और ये फ्रेडरिक रेडजेल की पुस्तक है। इसमें मानव जातियों और प्रजातियों के बारे में विशद रूप से बताया गया है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद में राजनीतिक भूगोल, ये भी फ्रेडरिक रेडजेल की पुस्तक है फ्रेंड्स। और इस पुस्तक में क्या है कि राज्य को क्या माना गया है? एक जीव माना गया है। क्या माना गया है फ्रेंड्स इस पुस्तक में? राज्य को एक जीव माना गया है। किस पुस्तक में? राजनीतिक भूगोल में, जो फ्रेडरिक रेडजेल की पुस्तक है राजनीतिक भूगोल, इसमें इन्होंने क्या किया है? राज्य को एक जीव माना है। क्या ये कई बार ऊपर में पूछा गया है किस पुस्तक में राज्य को एक जीव माना गया है, तो फ्रेडरिक रेडजेल की पुस्तक है राजनीतिक भूगोल में। ठीक है, और उन्होंने इसी पुस्तक में क्या किया था फ्रेंड्स? जैवीय विकास सिद्धांत दिया था। क्या दिया था फ्रेंड्स? जैवीय विकास सिद्धांत दिया था। इन्होंने इसी पुस्तक में क्या दिया था? जैवीय विकास सिद्धांत दिया था। किसका फ्रेंड्स? राज्य का जैवीय विकास सिद्धांत। ठीक है, तो ये जो जैवीय विकास सिद्धांत है किसका है फ्रेंड्स? राज्य का जैवीय विकास सिद्धांत है, याद रखना है। तो राज्य का जैवीय विकास का सिद्धांत किस पुस्तक में दिए गए? राजनीति भूगोल में। किस पुस्तक में राज्य को एक जीव माना गया है? राजनीति भूगोल में। और राजनीतिक भूगोल पुस्तक के लेखक कौन है? फ्रेडरिक रेडजेल। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट अगला जो पॉइंट्स है वो है बालकर कुंडे। मैंने अभी बताया फ्रेंड्स कि जो मानव जाति का इतिहास है उसी पुस्तक को इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं? वालकर कुंडे बोलते हैं। ये पुस्तक किसकी है? फ्रेडरिक रेडजेल की है। नेक्स्ट अगला पॉइंट, अगली पुस्तक है स्थल और जीवन। इस पुस्तक के जो लेखक हैं वो हैं कार्ल सावर। नेक्स्ट अगली पुस्तक है हमारी एशिया का स्पंद। कौन सी फ्रेंड्स? एशिया का स्पंद, और उसके जो लेखक हैं वो हैं हटिंगटन। और उसके बाद में जो तीन चार ये पुस्तकें बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तकें हैं, सभी के बारे में देखिए फ्रेंड्स। चारों पुस्तक एक ही लेखक की हैं। ज्योग्राफिया, इस पुस्तक के जो लेखक है वो कौन है? टॉलेमी है। ठीक है, तो इस पुस्तक में क्या है वर्णन किया इन्होंने? इन्होंने इस पुस्तक में संसार का एक मानचित्र तथा 26 विस्तृत मानचित्रों को प्रदर-, यानी प्रदर्शित किया है। किस पुस्तक में? ज्योग्राफिया में। कई बार पूछा भी गया है कि टॉलेमी की किस पुस्तक में संसार का एक मानचित्र तथा 26 विस्तृत मानचित्र को प्रदर्शित किया गया है, यानी टॉलेमी की कौन सी पुस्तक मानचित्रों के लिए विख्यात है, तो याद रखना है वो कौन सी पुस्तक है? ज्योग्राफिया पुस्तक है।
नेक्स्ट अगला पॉइंट है अलीम जिस्ती, यानी ये क्या है, अलीम जिस्ती यानी ये टॉलेमी की, यानी जो क्लोडियस टॉलेमी है, इनकी सबसे बड़ी रचना है, यानी सबसे बड़ी क्या है, कृति है, सबसे बड़ी रचना है अलीम जिस्ती टॉलेमी की, ठीक है। नेक्स्ट अगली रचना है अल्मागेस्ट, ये भी टॉलेमी की ही रचना है और इस अल्मागेस्ट पुस्तक में इन्होंने क्या किया है कि इस रचना के सातवें व आठवें अंक में इन्होंने निहारिकाओं में प्रकट होने वाले पांच सितारों का क्या किया है, उल्लेख किया है। ये जो पॉइंट मैंने लिखे हैं ये सभी पॉइंट पेपरों में पूछे गए हैं फ्रेंड्स, इसलिए मैंने इनको यहाँ पे फोकस किया है कि टॉलेमी की किस रचना के सातवें व आठवें अंक में निहारिकाओं के प्रकट होने वाले पांच सितारों का उल्लेख किया गया, तो किस रचना में, अल्मागेस्ट में, ठीक है फ्रेंड्स। और सबसे जो मोस्ट जो पॉपुलर इनकी पुस्तक है वो है एनालेमा। कौन सी फ्रेंड्स, एनालेमा है। ये टॉलेमी की सबसे पॉपुलर पुस्तक है जो सबसे ज़्यादा पेपरों में पूछी गई है, क्योंकि इस पुस्तक में उन्होंने ग्रह ग्रही सिद्धांतों को क्या किया, वर्णन किया। ये भी याद रखना है फ्रेंड्स कि किसने सर्वप्रथम ग्रही सिद्धांतों का उल्लेख किया था, तो याद रखना सर्वप्रथम सबसे पहले ग्रही ग्रही सिद्धांतों का वर्णन करने वाले व्यक्ति क्लॉडियस टॉलेमी ही थे, ठीक है फ्रेंड्स। और उन्होंने इन ग्रही सिद्धांतों का वर्णन सबसे पहले किस पुस्तक में किया था, अपनी एनालेमा पुस्तक में किया था फ्रेंड्स। तो इंपॉर्टेंट है ये सभी पुस्तकें फ्रेंड्स, Geography की ये पेपरों में पूछी गई हैं, सभी रिपीट हो गई, एक दो बार भी पूछ ली गई हैं कुछ पुस्तकें, तो तो ये सभी पुस्तकें आई हुई पुस्तकें हैं पेपर में एग्जाम्स में, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट उसके बाद में अगला जो पॉइंट्स है, अब आती हैं सम्मान रेखाएं, यानी भूगोल के मानचित्रों के बारे में बात कर ली हमने, भूगोल के जो प्रमुख पुस्तकें रचनाओं के बारे में बात कर ली, भूगोल के अर्थ परिभाषा के बारे में बात कर ली। अब बात करते हैं कि हम भूगोल में जो हम पढ़ते हैं क्या पढ़ते हैं, मानचित्र के माध्यम से भूगोल को हम पढ़ सकते हैं, क्योंकि पूरे संसार को हम एक मानचित्र पर देख सकते हैं। तो उस मानचित्र पर जो भी चीज़ें हम सम्मान रेखाएं दर्शाते हैं उन रेखाओं में सब इंपॉर्टेंट जो रेखाएं हैं, मोस्ट रेखाएं, उनके बारे में हम बात करेंगे। तो रेखाएं क्या होती हैं कि रेखाएं एक जैसे स्थानों को मिलाने वाली, जैसे मान चलो एक स्थान है वो ठंडा प्रदेश है, ठीक है, वहाँ पे भी तैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है, फिर एक दूसरा स्थान है वो भी ठंडा, वहाँ पे भी तैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड तापमान है। तो इन दोनों स्थानों के बीच में एक रेखा मिलाने के लिए एक रेखा खींच दी जाएगी, तो और उस रेखा पर लिख दिया जाएगा कि समदाब रेखा, यानी यहाँ पे भी समान दबाव है और यहाँ पे भी समान ताप है, समताप रेखा भी कह सकते हैं। तो इस प्रकार ये क्या होती है, इस प्रकार एक जैसे स्थानों को मिलाने वाली जो रेखाएं होती हैं उनको सम्मान रेखा यानी सम्मान समान मान वाली रेखाएं कहते हैं, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इससे शब्दों में समझ में आना चाहिए आपको कि सम्मान रेखा क्या होता है कि समान मान को दर्शाने वाली रेखाएं क्या होती हैं, सम्मान रेखाएं होती हैं, यानी एक जैसे स्थानों को मिलाने वाली रेखाओं को हम सम्मान रेखा कहते हैं। यानी मानचित्रों पर अंकित सम्मान रेखा समान महत्व के क्षेत्रों को मिलाती हैं। बात वही है फ्रेंड्स, जो समान महत्व का मतलब है एक जैसे क्षेत्रों को मिलाती है। तो सबसे जो पहली रेखा है वो है समदाब रेखा। रेखाएं बहुत हैं फ्रेंड्स, लेकिन हमने छः सात रेखाएं ही ली हैं जो पेपरों में पूछी जाती हैं। जो सबसे पहली रेखा है वो है समदाब रेखा, इसको आइसोबार भी कहते हैं अंग्रेजी में फ्रेंड्स, ठीक है।
तो ये क्या होती है कि किसी मानचित्र अथवा चार्ट पर खींची गई वह रेखा है जो समान वायुमंडलीय दाब वाले स्थानों को मिलाती है। यानी समदाब रेखा किसको मिलाती है? समदाब का मतलब समान दबाव दाब वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या बोलते हैं हम? समदाब रेखा। ये तो यहाँ से समझ जाएंगे फ्रेंड्स, समदाब का मतलब समान वायुमंडलीय दाब वालों, लेकिन इसका अंग्रेजी जो नाम है आइसोबार, ये पूछ ले, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई बार ये क्या होता है, समदाब रेखा न देकर ऑप्शन में आइसोबार दे देता है, आइसोथेर दे देता है, आइसोथर्म दे देता है, तब कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आइसोबार दे देना फ्रेंड्स, तब याद रखना कि आइसोबार क्या होता है फ्रेंड्स, समान वायुमंडलीय दाब वाली मिलाना, समान वायुमंडलीय दाब वाले क्षेत्रों को मिलाने वाली रेखा। आइसोबाथ, नेक्स्ट अगला जो हमारी रेखा है वो है आइसोबाथ। तो ये आइसोबाथ जो रेखा है ये क्या होती है कि समुद्र के अंदर समान गहराई वाले स्थानों को मिलाकर खींची जाने वाली रेखा होती है। जैसे मान चलो फ्रेंड्स कि ये हमारे ऊपर का सतह का जल है, ठीक है, ये जल है और ये इसकी सतह है समुद्र की, ठीक है फ्रेंड्स, ये क्या है, सतह है, ठीक है फ्रेंड्स। अब मान चलो सतह में हम ये भी देख लेते हैं कि ये स्थान है, ये इतना ऊंचा और ये स्थान भी इतना, तो ये स्थान की ऊंचाई बराबर है, तो इनके बीच में एक रेखा खींच दी जाएगी। इस रेखा को क्या कहेंगे हम, आइसोबाथ रेखा कहेंगे, क्योंकि ये इस स्थान पर इस स्थान पर समान ऊंचाई वाले स्थान बनाई। इधर देखो देखो फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारे बनाई समान दबाव वाली रेखा है, क्योंकि समान ऊंचाई, तो इनको भी हमने यहाँ खींच दी, ये भी क्या हमारी आइसोबाथ रेखा हो गई, ठीक है फ्रेंड्स। इस प्रकार इन रेखाओं को खींचा जाता है। नेक्स्ट जो अगला पॉइंट्स है वो ये है आइसोथेर। नेक्स्ट जो अगली रेखा है वो क्या है हमारे फ्रेंड्स, आइसोथेर है। ये क्या होती है कि ग्रीष्म ग्रीष्म काल के, ग्रीष्म कील नहीं है फ्रेंड्स, ग्रीष्म काल है, ये क्या है, ग्रीष्म काल है। तो ग्रीष्म काल के समान तापमान वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा, यानी मान चलो ये हमारा भारत देश है फ्रेंड्स, कि यहाँ पे ये राजस्थान है फ्रेंड्स, क्या है राजस्थान, और यहाँ पे क्या है तमिलनाडु, ठीक है। तो राजस्थान का भी तापमान क्या है 45 डिग्री सेंटीग्रेड है, और इधर तमिलनाडु का भी तापमान क्या है 45 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो इन दोनों स्थानों के बीच में जो ये रेखा खींच देंगे, क्या क्यों खींच दी फ्रेंड्स, ये क्या है समान तापमान को मिला रही है, तो इस रेखा को क्या कहेंगे हम, आइसोथेर रेखा कहेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट अगला जो हमारी रेखा है वो है आइसोथर्म। क्या है फ्रेंड्स, आइसोथर्म। और ये क्या होती है समान तापमान वाले क्षेत्रों को मिलाने वाली रेखा, ठीक है। तो ये क्या है ग्रीष्मकाल के समान तापमान वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को क्या बोलते हैं हम, आइसोथेर बोलते हैं ग्रीष्मकाल में, ठीक है। और ये आइसोथर्म क्या होता है कि ऐसा कभी कभी ऐसा मौसम हो जाता है कि कभी गर्मी पड़ती है, कभी कहीं सर्दी पड़ रही है, कहीं गर्मी पड़ रही है, कहीं ठंडा है, तो, तो उस समय जो समान तापमान वाले क्षेत्रों को दर्शाने वाली जो रेखा होती है वो कोई आती है आइसोथर्म रेखा होती है, ठीक है फ्रेंड्स। आइसोहेलाइन रेखा क्या है, आइसोहेलाइन रेखा वो होती है कि समुद्र में खारेपन की समान मात्रा, यानी समुद्र है उसमें खारेपन की, यानी खारेपन का क्या होता है परसेंटेज, समुद्र के जिन जिन स्थानों पे खारे पानी की जो समान मात्रा होती है, समान उनमें क्या होता है परसेंटेज होता है नमक का, सोडियम क्लोराइड का, तो उन स्थानों को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसको क्या कहते हैं, आइसोहेलाइन रेखा कहते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट अगली पॉइंट है हमारा, अगली जो रेखा है समान रेखा वो है होमीसीस्मल। क्या है फ्रेंड्स, होमीसीस्मल। ये क्या होती है कि भूकंप के एक ही समय पर आने वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा, यानी मान चलो छः बजे भूकंप आया, अब छः बजे विश्व में पूरे विश्व में जितने स्थानों पर भूकंप आया होगा उनको क्या करेंगे, एक रेखा से मिला दिया जाएगा और उस रेखा को क्या कहेंगे हम, हिमोसीस्मल रेखा कहेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद में है आइसोहेल रेखा। क्या है? आइसोहेल रेखा। ये क्या होती है? सूर्य ताप यानी धूप के समान अवधि को मिलाने वाली रेखा, यानी जहाँ पे धूप धूप पड़ रही हो और जो धूप है वो समान मात्रा में जहाँ जहाँ पड़ रही है उन सभी स्थानों को एक रेखा से मिला दिया जाएगा और उस रेखा को क्या कहेंगे फ्रेंड्स, आइसोहेल रेखा कहेंगे। तो मेरे हिसाब से सारी रेखाएं, ये सात रेखाएं दी हैं फ्रेंड्स। वैसे रेखाएं कम से कम तीस चालीस हैं इंपॉर्टेंट में, उस सबसे ज़्यादा पेपरों में पूछी जाती हैं फ्रेंड्स। ये सात रेखाएं ही पूछी गई हैं, कई बार जब बार पूछी गई हैं इन्हीं में से वो रिपीट करके पूछता रहता है। तो ये सातों रेखाओं को आपको अच्छे से याद रखना है, ये सम्मान रेखाएं कहलाती हैं। सम्मान रेखा का मतलब समान महत्व को दर्शाने वाली रेखाएं क्या कहलाती हैं, सम्मान। कई बार ऐसा ही पूछ लेता है कि समान महत्व को दर्शाने वाली रेखाएं क्या कहलाती हैं, सम्मान रेखाएं कहलाती हैं। नेक्स्ट उसके बाद में आता है फ्रेंड्स हमारा महत्वपूर्ण मापनियाँ। कि भूगोल के अंतर्गत यानी कुछ मापनियाँ भी हैं, उन मापनियों में क्या है कि महत्वपूर्ण मापनी यानी मापन करना, ठीक है। ये तो सम्मान रेखा हो गई, ये दर्शा रही है किसी चीज़ को। अब मापन की बात आ रही है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मापन कैसे करते हैं? आर्द्र सबसे जो पहला हमारा मापनी है वो पहली मापनी है आर्द्रता मापी। इसको इंग्लिश में बोलते हैं हाइग्रोमीटर। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? हाइग्रोमीटर। दोनों तरीके से पूछ लेता है, कभी तो ऑप्शन में आर्द्रता मापी भी दे देता है फ्रेंड्स, कभी हाइग्रोमीटर दे देता है। ज़्यादातर हाइग्रोमीटर ही ऑप्शन में देता है, इंग्लिश नाम देता है, ठीक है। तो ये क्या होता है, वायुमंडलीय आर्द्रता का मापन करते हैं इस मापनी से, ठीक है। तो ये ये आर्द्रता मापी जो मापनी है, जो यंत्र है, इस यंत्र से हम वायुमंडल में जो आर्द्रता होती है उसका मापन करते हैं कि हमारे वायुमंडल में वर्तमान समय में एंड प्रेजेंट टाइम पर इस समय कितनी आर्द्रता है, उस आर्द्रता का जो मापन है वो कौन सा मापनी करती है, कौन सा यंत्र करता है, आर्द्रता मापी यंत्र करता है, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद में आता है वर्षा मापी, इसको इंग्लिश में हम रेन गेज बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो याद रखना है कि जो वर्षा मापी है, रेन गेज है, इससे क्या है, वर्षा की मात्रा का मापन किया जाता है, यानी वर्षा हो गई फ्रेंड्स, ठीक है। अब वर्षा हो गई, वर्षा होने के बाद में अब कितने सेंटीमीटर वर्षा हुई है उस वर्षा का मापन किस यंत्र से करते हैं हम, वर्षा मापी से करते हैं। कि वर्षा होने के बाद में ये कई बार देखा होगा फ्रेंड्स आपने मौसम चैनल पर मौसम का जो बारे में बताते हैं कि वहाँ पे इतने सेंटीमीटर वर्षा हुई, वहाँ पे इतने सेंटीमीटर वर्षा हुई, वहाँ पे इतनी हुई, ठीक है। जैसे हम बता देते हैं कि अपने चेरापूंजी है असम का, इन स्थानों में सर्वाधिक वर्षा होती है, वहाँ सर्वाधिक सेंटीमीटर इतनी इतनी वर्षा होती है। जैसलमेर पश्चिमी राजस्थान है, यहाँ पे कम वर्षा होती है। तो उस सभी वर्षा का जो मापन है मात्रा का, वो किस यंत्र से करते हैं, वर्षा मापी यंत्र से करते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो अगला पॉइंट है हमारा वो ये है ऑक्टास मापनी फ्रेंड्स, ठीक है। ऑक्टास मापनी क्या है, ये मेघा आच्छादन की मात्रा का मापन करते हैं, ठीक है। इससे क्या जो बारिश हो रही होती है और मेघा आच्छादन हो रही है, बरसात हो रही है, तो उस वर्षा की जो मात्रा होती है उसका मापन करते हैं कि बारिश कितनी हुई यहाँ पे, उस कितनी स्पीड से हो रही है, कितनी कितनी बारिश कहाँ कहाँ कितनी हो रही है, ठीक है। उस सभी मेघा आच्छादन की जो मात्रा होती है उसका मापन हम किससे करते हैं, ऑक्टास मापनी से करते हैं, इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ठीक है। अगला क्लाइमोग्राफ। क्लाइमोग्राफ क्या है कि इसमें जलवायु के दो तत्वों को एक्स और वाई, यहाँ पे एक्स आएगा, ठीक है। तो इसमें जलवायु के दो तत्वों को एक्स और वाई अक्ष के सहारे दर्शाया जाता है, ठीक है। मान जलवायु के दो तत्व हैं तो उनमें दो तत्वों को डिवाइडेशन कर देंगे तो एक तत्व को तो एक्स से दर्शा देंगे और एक को किससे दर्शा देंगे, वाई से दर्शा देते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो अगला पॉइंट है हमारा, अगली जो मापनी है वो हीथर ग्राफ। क्या है फ्रेंड्स, हीथर ग्राफ है। इसमें क्या होता है फ्रेंड्स हीथर ग्राफ में कि इसमें एक वर्ष यानी बारह महीने, एक वर्ष में कितने होते हैं, बारह महीने को तापमान और वर्षा के संबंध में प्रदर्शित किया जाता है। और इस ग्राफ के जो निर्माता थे वो कौन थे, जी टेलर महोदय थे। कौन थे फ्रेंड्स, जी टेलर महोदय। तो जी टेलर महोदय ने जो एक ग्राफ बनाया था, इस ग्राफ में क्या बताया था उन्होंने कि मान चलो ये पूरे एक वृत्त चार्ट बना देते हैं, इसमें हम बारह खाने बना देते हैं। कितने बना देते हैं फ्रेंड्स, बारह खाने बना देते हैं और प्रत्येक महीने को उसमें रखते हैं और प्रत्येक महीने में उसमें दर्शाते हैं कि इस महीने में इतना तापमान रहा और इतनी सेंटीमीटर यहाँ क्या हुई थी, वर्षा हुई थी। इस प्रकार का ये ग्राफ है जो किसने बनाया था, जी टेलर महोदय ने बनाया था। और इसको जो इस प्रकार का जो मापन करते हैं उस मापने को क्या कहा गया, इसको क्या नाम दिया गया, हीथर ग्राफ नाम दिया गया, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो अगला पॉइंट है वो है क्लाइमेटोग्राफ। क्या है फ्रेंड्स, क्लाइमेटोग्राफ। एक क्लाइमेटोग्राफ क्या है कि यह एक प्रकार का चार्ट है जिसमें किसी स्थान के औसत मासिक तापमान की विभिन्नता को एक वृत्तात्मक चित्र से प्रयोग किया जाता है, ठीक है। विभिन्नता, अब इसमें केवल तापमान को दर्शाया जाता है क्लाइमेटोग्राफ में, ठीक है फ्रेंड्स। किसको दर्शाया जाता है, तापमान को ही दर्शाया जाता है, वो भी किसमें, एक वृत्त के ग्राफ में, ठीक है। तो इसमें अंतर को दर्शाया जाता है औसत कि इसमें लेके यानी इस माह से इस माह में इसमें औसत इतना अंतर रहा, इसमें इतना औसत अंतर रहा, इसमें औसत इतना अंतर रहा, यानी हम एक तरीके से कह सकते हैं कंपेयर करता है अगली वर्ष से, किससे, अगली वर्ष से, यानी कि वर्ष 2019 में इस महीने में इतने सेंटीमीटर वर्षा रही, इतने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान रहा, लेकिन वर्ष 2020 में इतने डिग्री तापमान है और इतने सेंटीमीटर क्या हो रही है, वर्षा हो रही है। उस सभी विभिन्नता को क्या करता है, डिफरेंस को क्या करता है, ये क्लाइमेटोग्राफ है दर्शाता है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट जो अगला पॉइंट है हमारा वो है वायु दाब मापी। इसको फ्रेंड्स इंग्लिश में क्या बोलते हैं, एनीरॉइड बैरोमीटर। इनके अंग्रेजी नाम है फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इस वायु दाब मापी में क्या होता है, इसमें वायुमंडलीय दाब मापी जाती है, ठीक है। और फोर्टीन में बैरोमीटर इसी का रूप है, ठीक है। फोर्टीन बैरोमीटर से भी क्या है, वायु का दबाव मापा जाता है, इस समय वायु का दाब कितना है पृथ्वी पर, ठीक है फ्रेंड्स। उसके बाद में आता है अल्टीमीटर। अल्टीमीटर बहुत अच्छा कुछ पॉइंट है फ्रेंड्स, पेपर में पूछा जाता है, मोस्ट है ये। इसमें क्या होता है, वायुयान में दबाव और उसकी ऊंचाई याद करने के लिए किया जाता है, यानी वायुयान है जो जहाज है वो कितनी ऊंचाई पर उड़ रहा है ज़मीन से और उस पर अब वायु का कितना दबाव बन रहा है उसके बारे में जो जिस मापनी से मापा जाता है वो क्या है, अल्टीमीटर है फ्रेंड्स। नेक्स्ट उसके बाद में आता है हमारा वायुयान दिशा सूचक यंत्र, जिसको इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं, विंकिड वेन बोलते हैं। और इसका उपयोग क्या किया जाता है, हवा की दिशा ज्ञात करने के लिए। विंकिड वेन का ही उपयोग किसमें, हवा की दिशा, यानी हवा किस दिशा में चल रही है और इसका बहाव किस दिशा की ओर है, उसका जो मापन करता है वो कौन सा यंत्र करता है, विंकिड वेन करता है।
नेक्स्ट उसके बाद में अगला जो पॉइंट है फ्रेंड्स वो है हमारा एनीमोमीटर। ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। इसके सारे क्या है, हवा की गति को मापा जाता है कि जो हवा चल रही है, यानी इससे तो क्या दिशा याद करेंगे, इससे क्या करेंगे, गति मापेंगे, वेग को मापेंगे। किसको मापेंगे फ्रेंड्स, वेग को, कि हवा कितनी स्पीड से चल रही है, और इसे ब्यूफोर्ट स्केल पर प्रदर्शित किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, जब इसको प्रदर्शित एनीमोमीटर से मापेंगे और प्रदर्शित किस पे करेंगे, ब्यूफोर्ट स्केल होता है, उसमें पवन के वेग के बारे में क्या प्रदर्शित होता रहता है। जैसे मान चलो हवा है, ऐसा तो ये नहीं है हम समान रूप से बहती रहती है, तो स्केल पे कम ज़्यादा होती रहती है। जैसे मान चलो अभी स्पीड में चल रही है तो स्पीड दिखाएगी, स्लो हो जाएगी उस समय तो स्लो दिखाता है, फिर स्पीड हवा का वेग ज़्यादा हो जाता है तो फिर ये ज़्यादा दिखाता है, उसको क्या बोलते हैं, ब्यूफोर्ट स्केल बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी याद रखना है। कई बार ऐसा ही पूछ लेता है ब्यूफोर्ट स्केल से मापा जाता है तो इससे पवन की गति यानी हवा का वेग मापा जाता है फ्रेंड्स। ठीक है, इस प्रकार फ्रेंड्स जो आज का हमारे टॉपिक है, आज की जो हमारी वीडियो है वो यहीं पे हम समाप्त करते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद में फ्रेंड्स तो आज की जो हमारी वीडियो के जितने भी हमने पॉइंट्स पढ़ाए फ्रेंड्स, आपको अपने सभी पॉइंटों में हमने आज बताया, भूगोल का अर्थ परिभाषा बताई, भूगोल की रचनाएं बताई फ्रेंड्स। इसके अलावा हमने विभिन्न सम्मान रेखाएं बताई, मानचित्रों के बारे में बताया फ्रेंड्स, उसके बारे में विभिन्न मापनियों के बारे में बताया। ये जो सभी पॉइंट है फ्रेंड्स, ये विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में इन टॉपिकों में से, इन तथ्यों में से, इन, इन ये जो जितने बिंदु हैं सभी बिंदु पूछे जा चुके हैं फ्रेंड्स, और विभिन्न परीक्षाओं में, आगामी परीक्षाओं में इनसे काफ़ी पॉइंट्स आपके लिए आएंगे और पूछे भी जाएंगे फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये ज्योग्राफी की जो हम भूगोल की कक्षाएं करा रहे हैं फ्रेंड्स, अभी हम यहाँ से एक साइड से यानी एक तरफ से अपने भूगोल के जितने भी टॉपिक्स हैं इंपॉर्टेंट्स, उनको सभी को कराते हुए चलेंगे फ्रेंड्स। और मैं आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको आज की जो हमारा ये टॉपिक है, संपूर्ण टॉपिक्स के सारे बिंदु आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अगर आपको समझ में नहीं आया तो एक बार वीडियो को आपको दोबारा से देखना है, फिर भी अगर समझ में नहीं आया तो फ्रेंड्स comment के माध्यम से आप हमको बता सकते हैं। अगर कहीं पे डाउट भी नजर आ रहा तो वो भी हमें लिख सकते हैं, मैं आपकी हर comment का जवाब अवश्य दूंगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद फ्रेंड्स जो अगला जो बात है वो है कि अगर आपने फ्रेंड्स अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना है, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस करना है। क्यों करना है फ्रेंड्स बेल आइकन को प्रेस? क्योंकि अगर हमारी जो जितनी भी हम वीडियो डाल रहे हैं उनका जो नोटिफिकेशन है आपको तुरंत मिल जाए, इसलिए आपको बेल आइकन को भी प्रेस करना है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद हमारी वीडियो अगर पसंद आए आज की तो लाइक करना है और अपने दोस्तों में या अपने जितने भी स्टडी करने वाले और भी आपके सगे संबंधी उन सभी को ये शेयर भी करना है फ्रेंड्स।